Hello friends, welcome to IxamBee. तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे locust swarm in India. हम locust का जो अटैक हुआ है इंडिया पे, आपने न्यूज़ में देखा होगा इतना सारा, उसके बारे में बहुत सारे इंफॉर्मेशन जानेंगे कि locust होता क्या है, ये आता कहाँ से है, ये स्वार्म्स में क्यों चलता है, इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है और इस locust में से क्या क्वेश्चंस हैं जो हमारे NABARD के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इन सारी चीजों को डिस्कस करते हुए हम इस वीडियो को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले व्हाट इज locust, ये locust है क्या? तो locust एक हर्बीवोरस इंसेक्ट है, लार्ज हर्बीवोरस इंसेक्ट। लार्ज यहाँ पे इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो नॉर्मल इंसेक्ट्स होते हैं उनसे थोड़ा सा बड़ा साइज में होता है। हर्बीवोरस इसलिए क्योंकि ये सिर्फ ये सिर्फ ग्रीन फॉलिएज या ग्रीन प्लांट्स पे अटैक करता है या उनको खाता है। ये जो locust है आमतौर पे जब सॉलिटरी रहता है, अकेला रहता है, तो एक बहुत हार्मफुल नहीं होता, इतना नुकसान नहीं करता। लेकिन जब इसके बड़े-बड़े स्वार्म्स बन जाते हैं, बड़े-बड़े झुंड बन जाते हैं, तो ये बहुत ही नुकसानदायक हो सकता है हमारे एग्रीकल्चर के लिए। और ये कैसे होता है इसको हम डिस्कस करेंगे आने वाली स्लाइड्स में। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप इस वीडियो को पूरा देखना और कहीं पे भी मिस मत करना। आपको इतनी इंटरेस्टिंग और यूजफुल इंफॉर्मेशन मिलेगी और आपको ये भी पता चलेगा कि NABARD में इसमें से क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। सबसे पहली बात जो इंपॉर्टेंट है कि ये किस क्लासिफिकेशन से आता है। तो ये इंसेक्टा क्लास से आता है, सारे इंसेक्ट जो है वो इंसेक्टा क्लास के होते हैं। इसका ऑर्डर है ऑर्थोप्टेरा, तो ये इंपॉर्टेंट है। आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि locust किस ऑर्डर को बिलोंग करता है। इसकी फैमिली है एक्रीडिडी, फैमिली उतना पूछने के चांसेस नहीं है, लेकिन ऑर्डर पूछा जा सकता है। इसकी एटाइमोलॉजी जब देखेंगे तो ऑर्थोप्टेरा का मतलब होता है ऑर्थो मीन्स स्ट्रेट और टेरा मीन्स विंग्स। तो स्ट्रेट विंग्स वाले जो इंसेक्ट्स हैं उनको ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर में रखा जाता है। और स्ट्रेट विंग्स कैसे हैं, आप ये देखिए, जो इसके ऊपर वाले विंग्स हैं ये फोर विंग्स कहते हैं इनको, जो नीचे वाले विंग्स हैं इन्हें हाइंड विंग्स कहते हैं। तो जो ऊपर वाले विंग्स होते हैं बहुत स्ट्रांग होते हैं और ये स्ट्रेट होते हैं। आगे बढ़ते हैं, species of locust in India. तो इंडिया में चार स्पीसीज मोस्टली, तो इंडिया में चार स्पीसीज locust की मिलती हैं और इनमें सबसे डेंजरस है Desert locust. ये जो सारा स्वाम आया हुआ है, tiddi attack india में हो रहा है, ये सब Desert locust कर रहा है। यहाँ पे माइग्रेटरी locust, बॉम्बे locust और ट्री locust भी होता है, लेकिन Desert locust ही सबसे ज्यादा नुकसान करता है। ऐसे नाम से आपको लग रहा होगा कि माइग्रेटरी locust हो सकता है जो एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट कर रहा है, लेकिन यहाँ पे ये केस नहीं है, ये Desert locust है। और ये फोटो आप Desert locust का यहाँ पे देख रहे हैं। क्या करेक्टर्स होते हैं जनरल करेक्टर्स किसी भी locust के या फिर grasshopper के? तो locust, grasshopper ये सब एक ही फैमिली के मेंबर्स हैं। कि जो जनरल करेक्टर्स होते हैं वो होते हैं कि ये medium to large size insect होते हैं। इनके जो माउथ पार्ट्स होते हैं मैंडिबुलेट होते हैं। मैंडिबल मीन्स उनका आप मान सकते हो कि उनका नीचे वाला जबड़ा मुंह का, उसे मैंडिबल बोलते हैं। तो मैंडिबल माउथ पार्ट्स होते हैं और ये कटिंग और च्यूइंग टाइप माउथ पार्ट्स होते हैं, मीन्स ये चीजों को काट के चबा के खाते हैं।
Then hind legs are saltatorial. Hind legs means इसके जो पीछे वाले पैर होते हैं वो बड़े स्ट्रांग होते हैं, और साल्टेटोरियल का मतलब इन लेग्स की जो मेन फंक्शनिंग है, जो लेग्स लेग्स का जो लेग्स बने हुए हैं इनके, ये ये कूदने के हिसाब से बने हैं, ये चलने कूदने के हिसाब से बने हैं। तो आप कभी भी देखें तो टिड्डा जो होता है वो कूद के चलता है बहुत ज्यादा, उड़ना कम पसंद करता है और कूदना ज्यादा। Then fore wings are leathery. Fore wings मैंने आपको बताया था, ऊपर वाला विंग्स का जो सेट है उसे फोर विंग्स बोलते हैं, और वो लेदरी होता है। लेदरी मतलब थोड़ा सा थिक, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होता है, और उसे टेगमिना कहते हैं। तो इसके फोर विंग्स को टेगमिना कहा जाता है। और ये जो फोर विंग्स होते हैं ये कैपेबल होते हैं बेंडिंग विदाउट ब्रेकिंग के। मीन्स जैसे हमने कहा लेदरी में लेदर क्या होता है, लेदर बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, बेंड हो जाता है लेकिन ब्रेक नहीं होता। तो ऐसे ही होते हैं इसके four wings. Then ovipositor is well developed in females. तो ओविपोजिटर क्या होता है, इसका पीछे वाला पार्ट। अभी हम आगे इमेजेस में भी देखेंगे तो जो पीछे वाला पार्ट होता है फीमेल का, इसे ओविपोजिटर कहते हैं, और ये जो पार्ट है ये अंडे देने के काम में आता है। तो ये बढ़िया से डेवलप्ड होता है फीमेल्स में। grasshopper, मोल क्रिकेट और locust, ये तीनों एक ही फैमिली के मेंबर्स हैं। और इस फैमिली के कैरेक्टर्स क्या हैं, इस फैमिली के मेंबर्स में साउंड प्रोड्यूसिंग और हियरिंग ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। इसमें स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स होते हैं। जैसे आप रात में जब बाहर निकलते हो तो आपको कीड़ों की अजीब अजीब सी आवाजें आती हैं किरकिर किरकिर करके, तो वो मोल क्रिकेट की आवाज होती है, क्योंकि इस फैमिली के जो मेंबर्स होते हैं इनमें ऐसे आवाज निकालने वाले ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, और इसमें स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स भी होते हैं जिससे ये साउंड्स को सुन सकते हैं बहुत अच्छे से। तो इसीलिए क्या है, आपने देखा होगा वीडियोस में लोग साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं इनको भगाने के लिए। मीन्स फार्मर्स क्या कर रहे हैं, वो अपने खेतों में अपने फील्ड में जोर जोर से बर्तन बजा रहे हैं, डीजे बजा रहे हैं, ऐसे आवाजें प्रोड्यूस कर रहे हैं जिससे भाग जाए, क्योंकि इनकी हियरिंग ऑर्गन्स वेल डेवलप्ड हैं और ये उसको खतरा समझते हैं। मतलब ये हियरिंग ऑर्गन्स इसलिए डेवलप्ड है क्योंकि ये आने वाले किसी खतरे को महसूस कर सके अपने ईयर्स से। देन ये हर साल आते कहाँ से हैं? करीब दो दिन पहले मैंने एक टीवी डिबेट में देखा था कि एक न्यूज एंकर कह रहे थे कि nation wants to know why Pakistan is doing this tiddi attack on India. तो ये केस नहीं है, आप अपने दिमाग में बिल्कुल भी गलत इंफॉर्मेशन मत बैठाइए। पाकिस्तान tiddi attack india में नहीं भेजता। इवन पाकिस्तान बहुत बड़ा विक्टिम है, इंडिया से भी बड़ा विक्टिम है tiddi attack का। हर साल पाकिस्तान में बहुत ज्यादा उनकी क्रॉप का लॉस हो जाता है tiddi attack की वजह से। ये जो tiddi attack होता है ये आता है केनिया, सोमालिया यानी ईस्ट अफ्रीकन साइड से। तो ईस्ट अफ्रीका से tiddi attack हर साल शुरू होता है, देन यहाँ से मूव करता हुआ यमन, ओमान होते हुए ईरान आता है, देन ईरान से पाकिस्तान में एंटर करता है और पाकिस्तान से इंडिया में। तो इंडिया में सबसे पहले राजस्थान में एंटर करता है। राजस्थान से इस बार क्या हुआ, इसके दो पार्ट्स में बट गया है। एक पार्ट यूपी, यूपी दिल्ली हरियाणा की साइड चला गया है और दूसरा पार्ट इसका एमपी महाराष्ट्र की साइड चला गया है। इवन पाकिस्तान में लास्ट ईयर जो हुआ था वो तीस साल का सबसे बड़ा tiddi attack हुआ था और पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की उससे निपटने की, लेकिन फिर भी वहां पे बहुत नुकसान हो गया था। और एक इंटरेस्टिंग बात, इसका जो सबसे अच्छा और इनोवेटिव सॉल्यूशन है वो भी पाकिस्तान ने ही दिया है इस बार, और उसे हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। Then difference between a locust and a grasshopper. Grasshopper और locust में फर्क क्या है?
तो पहली बात तो ये grasshopper और locust दिखने में एक जैसे होते हैं। जब वो पैदा होते हैं, जब वो छोटे होते हैं तो शुरू में वो दिखने में भी एक जैसे होते हैं और सारे करेक्टर्स उनके एक जैसे होते हैं। तो हल्का सा फर्क यह है कि जो grasshopper ये होता है, grasshopper अकेले रहना पसंद करता है, ये सॉलिटरी होता है, लेकिन जो locust होता है वो ग्रिगेरियस होता है। आप ये बोल सकते हो कि locust जो है वो एक मॉडिफाइड grasshopper है, और वो क्यों मॉडिफाई होता है, कैसे मॉडिफाई होता है, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है जानने वाली। आगे की स्लाइड्स में देखेंगे, और आप बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, बिल्कुल भी बीच में बंद नहीं करना, नहीं तो आपका बहुत इंटरेस्टिंग नॉलेज छूट जाएगा। तो जैसे मैंने बताया कि grasshopper अकेले रहना पसंद करता है, सॉलिटरी होता है, और locust ग्रिगेरियस होता है। जब पॉपुलेशन डेंसिटी कम होती है तो ये इंडिविजुअल्स की तरह बिहेव करते हैं, और जब पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ जाती है तो ये बड़े-बड़े स्वार्म्स बना लेते हैं, क्योंकि इनमें बिहेवियरल और फिजियोलॉजिकल चेंजेस आ जाते हैं। तो क्या समझे आप कि जब इनकी डेंसिटी ज़्यादा होगी, जब बहुत सारे grasshopper एक जगह इकट्ठा होंगे तो इनके फिजियोलॉजिकल और बिहेवियरल चेंजेस आ जाएंगे इसमें, और ये पॉपुलेशन ग्रुप्स बनाने शुरू कर देंगे। और ये जो बिहेवियरल चेंज होता है इसे पॉलीफेनिज्म कहा, कहा जाता है। Then life cycle of a locust देखते हैं, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग बात है। अभी आपने न्यूज में सुना होगा कि इंडिया परेशान है कि अगर मानसून तक यहाँ पे locust रुक गया और तब तक हमने इसको निपटाया नहीं तो बहुत नुकसान हो जाएगा। तो इस बारे में भी जानेंगे कि ऐसा क्यों सोच रहा है इंडिया, ऐसा खतरा क्या है कि मानसून आएगा तो क्या हो जाएगा। तो लाइफ साइकिल देखते हैं locust की। locust में क्या होता है, जो उसमें रिप्रोडक्शन की प्रोसेस है वो डायरेक्ट मेटामॉर्फोसिस वाली है, मीन्स जिसमें प्यूपल स्टेज नहीं होती। एग से निम्फ निकलता है, निम्फ मतलब एक छोटा बच्चा आप समझ लीजिए, सिंपल, जो एडल्ट जैसा ही दिखता है और साइज में छोटा होता है। तो एग से निम्फ निकलता है, निम्फ में मोल्टिंग्स होती हैं, मीन्स मोल्टिंग का मतलब होता है स्किन छोड़ना। तो तीन या चार बार स्किन छोड़ के वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है, साइज में बढ़ जाता है। और जो मैं आपको बता रहा था खतरे वाली बात मानसून में इंडिया के लिए ये है कि ये जो फीमेल है, आप यहाँ पे देख रहे हो पिक्चर में फीमेल है, ये अपने ओविपोजिटर से एग दे रही है। तो इसकी फीमेल क्या करती है, जब मानसून की वजह से जो जमीन होती है मॉइस्ट हो जाती है, मतलब मॉइस्ट जमीन में नमी आ जाती है और ड्रिल करना आसान हो जाता है, तो उस टाइम पे ये फीमेल अपने अंडे दे देती है सॉइल में। क्योंकि अगर आप ये गर्मी में अंडे देगी, गर्मी के सीजन में, एक तो जमीन में होल को ड्रिल करना मुश्किल होगा और दूसरा इसके जो अंडे हैं वो मॉइस्चर की कमी की वजह से डेसिकेट हो जाएंगे, सूख जाएंगे और उसके इंडिविजुअल्स नहीं निकल पाएंगे। तो मानसून के सीजन में इनका ब्रीडिंग सीजन हो जाता है और मिट्टी भी मुलायम हो जाती है, जिससे ये उसमें ड्रिल करके अंडे दे पाते हैं। तो इंडिया को यही डर है कि होगा ये क्या, जैसे मानसून आएगा तो ये अंडे देना शुरू कर देंगे और ये अंडे देने की वजह से इनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंडिया में बढ़ जाएगी। तो जब ईस्ट अफ्रीका वाली साइड है ना, वहां पे होता ही है कि जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो वेजिटेशन खत्म हो जाती है और वेजिटेशन के छोटे-छोटे पैचेस बन जाते हैं। अब सारे के सारे जो grasshopper होते हैं वो उन्हीं पैचेस में जाके इकट्ठा हो जाते हैं और जब वो उन पैचेस में जाके जमा हो जाते हैं, जब वो एक दूसरे को टच करते हैं, उनकी बॉडी में हार्मोन रिलीज होता है जिसे बोलते हैं सेरोटोनिन। तो ये सेरोटोनिन हार्मोन है वो उनके दिमाग पे जाता है सी एन एस तक, और वो सी एन एस पे जब वो केमिकल जाता है तो उसकी वजह से उनकी बॉडी में पॉलीफेनिज्म होने लगता है। मैंने आपको पॉलीफेनिज्म के बारे में बताया था, बिहेवियरल और फिजियोलॉजिकल चेंजेस होने लगते हैं। और इस चेंजेस की वजह से क्या होता है और क्या ये चेंजेस होते हैं, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। मीन्स ये सोशल होने लगते हैं, ये ग्रुप में रहने इन्हें अच्छा लगने लगता है, ये बहुत तेजी से खाने लगते हैं, मतलब खाने की इनकी स्पीड बढ़ जाती है, भूख बढ़ जाती है इनकी, इनकी कैपेसिटी बढ़ जाती है, मीन्स इनका एंड्योरेंस बढ़ जाता है। एंड्योरेंस मतलब ज़्यादा दूर तक उड़ने की इनमें कैपेसिटी आ जाती है। और इनके कुछ बॉडी में भी चेंजेस हो जाते हैं, बॉडी के शेप और स्ट्रक्चर में भी थोड़े चेंजेस हो जाते हैं। आगे हम इमेजेस में देखेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा। जैसे मैंने आपको बताया था, एक locust जो होता है वो मॉडिफाइड grasshopper होता है। तो अपनी लाइफ की किसी भी स्टेज में एक grasshopper locust में बदल सकता है और उसके लिए कंडीशन क्या है, सोशल होना। जब वो कांटेक्ट में आएगा दूसरे grasshopper के, थोड़े ग्रास हॉपर्स के साथ एक बार रहना शुरू करेगा तो फिर वो उसे अच्छा लगने लगेगा और फिर वो साथ में रहना ही पसंद करेंगे और एक grasshopper locust में बदल जाएगा और उसमें बिहेवियरल चेंजेस होने लगेंगे। और ये बिहेवियरल चेंजेस क्या है, आप यहाँ पे देख रहे हो, फर्क ये है, जो grasshopper होता है जनरली वो ग्रीन सा होता है और जो locust होता है वो थोड़ा सा येलोइश ब्लैक होता है, उसमें थोड़ा सा कलर का फर्क होता है और उसकी बॉडी में कुछ पैचेस वगैरह होते हैं। यहाँ पर एक इमेज में दिखाया है कि एग से हो सकता है कि पैदा होते ही वो grasshopper बने या locust बने, ऐसा भी हो सकता है। वो locust के झुंड में पैदा होगा तो वो locust ही बनेगा, और अगर grasshopper सॉलिटरी रहता है, सॉलिटरी पैदा होगा तो वो अकेला ही रहना पसंद करेगा। तो हो सकता है कि कोई grasshopper जिंदगी भर सॉलिटरी रहे, और ये भी हो सकता है कि लाइफ की किसी स्टेज में, यहाँ देखिए निम्फ में, मतलब जब वो छोटा है तब भी वो ग्रेगेरियस बन जाए यानी locust बन जाए, या फिर वो अपनी लाइफ की बाद वाले स्टेज में आके किसी के दूसरे के कॉन्टेक्ट में आए और ग्रेगेरियस बन जाए। ग्रेगेरियस का मतलब होता है ग्रुप्स में रहने के आदि, जो जैसे human is a gregarious animal, human भी अकेले नहीं रह सकता, उसे भी झुंड में रहना, लोगों के साथ रहना, सोशल रहना पसंद होता है। तो अब हम दो चीजें देखेंगे कि प्लेग ऑफ locust क्या होता है और ग्रास हॉपर्स कैसे locust में बदलते हैं। जब एक grasshopper दूसरे grasshopper को टच करता है तो जो grasshopper की बॉडी पे हेयर्स होते हैं, बॉडी हेयर्स, उनमें स्टिमुलेशन शुरू हो जाता है। उस स्टिमुलेशन की वजह से सेरोटोनिन रिलीज होता है। सेरोटोनिन यहाँ पे इसके दिमाग में सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है जहाँ पर वहां पे जाता है और उसके बाद इसमें पॉलीफेनिज्म शुरू हो जाता है। तो सबसे पहले क्या हो रहा है यहाँ पे देखिए, अगर हम इसे फ्लो चार्ट से देखें, पहले एन अनइंटेंशनल गैदरिंग हो रही है कि पहले वो इंटेंशनली नहीं लेकिन खाने के लिए, खाने की तलाश में एक जगह इकट्ठा हुए। जब वो एक जगह इकट्ठा हुए, वो इकट्ठा इसलिए हुए क्योंकि खाना खत्म हो गया था और एक ही पैच में बचा था, थोड़े से पैचेस में बचा था। तो पैच में रहने की वजह से ये सेरोटोनिन रिलीज हुआ, सीएनएस, सीएनएस पर इंपैक्ट किया और उनके बिहेवियरल चेंजेस शुरू हो गए। और ये बिहेवियरल चेंजेस क्या थे, मैंने आपको बताया था कि भूख बढ़ गई, मूवमेंट बढ़ गया, सोशल रहने की आदत हो गई, बॉडी का कलर चेंज हो गया। और एक जो चेंज होता है वो बहुत इंटरेस्टिंग चेंज है, इनका ना ब्रेन भी और स्ट्रांग हो जाता है, ब्रेन और कॉम्प्लेक्स होता है, जिससे इनकी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग बढ़ जाती है। ये बहुत ज़्यादा अच्छे से सोच पाते हैं और अच्छे से चल पाते हैं। उसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया था, इनकी एंड्योरेंस भी बढ़ जाती है, इनका स्टेमिना भी बढ़ जाता है।
देन होता यह है कि जब ये ग्रुप्स में फिर मूव करना शुरू करते हैं, जब पहले हमने यहाँ पे देखा था कि पहले अनइंटेंशनली इकट्ठा हुए, फिर इनमें सडन ट्रांसफॉर्मेशन होने लगा, इनमें गिरगिरिश होने लगे ये, फिर ये ब्रीडिंग करने लगते हैं ग्राउंड्स में। जैसी रेन्स आने लगेंगी तो ग्राउंड में ये ब्रीड करने लगेंगे और नए नए स्वाम्स बनते चले जाएँगे। फिर ये स्वाम्स पूरे पूरे मूव करते हैं साथ साथ में, तो एक जो स्वाम होता है उसमें करीब ऐसे बोलते हैं कि साठ लाख से एक करोड़ तक ये locust हो सकते हैं और ये चलना शुरू करते हैं। जैसे हमने देखा था, फिर जब ये इकट्ठा हो गए, इनका स्वाम बन गया, फिर ये स्वाम चलना शुरू करता है। एक जगह पे इन्होंने खाना खाया जैसे अफ्रीका में, और वहाँ पे इन्होंने सारी वेजिटेशन खत्म कर दी, और तो फिर ये आगे चल दिए और वेजिटेशन की, और वेजिटेशन के तलाश में। और इनको क्या होता है कि क्योंकि इनका मूवमेंट बढ़ जाता है ना, एपेटाइट ज़्यादा बढ़ जाता है इन लोगों का, बिहेवियरल चेंजेस या पॉलीफेनिज्म की वजह से, तो ये आगे बढ़ते चले जाते हैं खाने की तलाश में। एक जगह खत्म करते हैं खाना, आगे बढ़ते चले जाते हैं, फिर आगे बढ़ते चले जाते हैं। ऐसे ये एक देश से दूसरे देश, दूसरे से तीसरे देश, ऐसे ही कई सारे देशों पे अटैक करते हैं। ये जो अटैक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो locust attack है आज की बात नहीं है, इवन बाइबल और कुरान में भी इसका जिक्र किया गया है कि बहुत सालों पहले भी ऐसा हुआ करता था। देन ये एक इमेज है, ये झांसी से है, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं झांसी में, उन लोगों ने भेजी थी। झांसी में ये हुआ है, देखिए ये जो आसमान में आप देख रहे हैं डॉट्स, ये पूरा का पूरा locust का स्वाम आया हुआ है आसमान में। ये पहले आसमान में घूमते हैं और फिर क्रॉप्स में बैठ जाते हैं, फिर सारी क्रॉप्स को सफाचट करके नेक्स्ट क्रॉप के लिए आगे बढ़ जाते हैं, उस खेत को खत्म करके नेक्स्ट खेत पे बढ़ जाते हैं। और दिल्ली गवर्नमेंट ने अभी दो दिन पहले एक एडवाइजरी जारी करी है। दिल्ली गवर्नमेंट ने कहा है क्योंकि ये जो locust है सुबह सात बजे से शाम को पाँच छः बजे तक खाना खाता है, उसके बाद ये आराम करता है रात भर। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने कहा है कि आप रात भर स्प्रे करो, किसानों से बोला है कि आप रात भर स्प्रे करो जिससे कि इनको हम निपटा सके, अगले दिन का इंतजार ना करें और रात को जब ये बैठे हुए हैं तभी इनको मार दिया जाए, और वो आसान भी होगा। आसमान में स्प्रे करने से अच्छा होगा कि जब ये किसी क्रॉप में बैठे तो आप वहां पर स्प्रे करो। देन ये इमेजेस भी झांसी से आए हैं। ये देखिए, जैसे मैंने आपको बताया, ये Desert locust है जो हमारा इतना नुकसान कर रहा है, और ये पेड़ पे भी बैठा हुआ है। इसके कुछ करेक्टर्स देखेंगे जो बहुत इंटरेस्टिंग होंगे, उससे पहले ये देख लेते हैं। सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्टिव ये अफ्रीका में होता है, जहां ये फेमाइन और स्टार्वेशन भी कर देता है, फेमाइंस भी हो जाती हैं इसकी वजह से, और ये बढ़ते बढ़ते फिर दूसरे पार्ट्स में जाता है वर्ल्ड के। Then why they are dangerous, ये इतने डेंजरस हैं क्यों, ऐसे क्या करेक्टर्स हैं इनके जिसकी वजह से इतने डेंजरस हो जाते हैं। पहली बात रैपिड ब्रीडिंग, ये बहुत जल्दी जल्दी ब्रीड करते हैं, इनकी पॉपुलेशन बहुत जल्दी जल्दी बढ़ती है, तो इस वजह से खतरनाक है। Then can eat food equal to their body weight every day, ये इतना फूड खाते हैं रोज कि वो उनके बॉडी वेट के बराबर होता है। कि मीन्स आप मान लीजिए अगर दस ग्राम का एक locust है तो रोज दस ग्राम खाना खा जाता है। देन नेक्स्ट क्या है, ये बड़े बड़े ग्रुप्स में मूव करते हैं, जो जितने बड़े ग्रुप में मूव करेंगे उतना ज्यादा नुकसान करेंगे क्रॉप को। देन ये एक दिन में एक सौ पचास किलोमीटर तक, एक सौ पचास किलोमीटर तक ये मूव कर सकते हैं।
यानी 150 किलोमीटर वाली आदत के कारण ये बड़े बड़े सी को भी पार करके एक देश से दूसरे देश में चले जाते हैं। Then can not be killed by mild insecticides. Mild insecticides का मतलब होता है जो उतने ज़्यादा मीन्स टॉक्सिक नहीं होते, उनसे इंसेक्टिसाइड से मरता भी नहीं है, क्योंकि ये बड़ा इंसेक्ट है, इसमें इतनी सारी चीज़ें, इसका ब्रेन की प्रोसेसिंग अच्छी है, इसकी बॉडी स्ट्रांग हो गई है, तो माइल्ड इंसेक्टिसाइड्स की वजह से मरता नहीं है। और माइल्ड इंसेक्टिसाइड की जगह हमें बहुत ज़्यादा टॉक्सिक वाले इंसेक्टिसाइड डालने पड़ते हैं, जो ह्यूमन जो इसे स्प्रे कर रहा है और जो उन क्रॉप्स को खाने वाला उन दोनों के लिए बहुत हार्मफुल होते हैं और कार्सिनोजेनिक होते हैं। देन ये पॉलीफेगस होता है, ये भी एक बहुत बड़ा नुकसान है। पॉलीफेगस का मतलब क्या होता है कि पॉलीफेगस मतलब ये बहुत सारी क्रॉप्स में फीड कर सकता है, ये बहुत सारे क्रॉप्स को खा सकता है। तो ये पेड़ पे भी बैठ सकता है, पेड़ भी खा लेता है, ये क्रॉप्स बाजरा गेहूँ इनको भी नुकसान कर सकता है और ये इवन सब्जियों में भी नुकसान कर लेता है। इस साल तो ये देखने में आ रहा है कि लास्ट ईयर तक पहले ये मिर्च पर अटैक नहीं करता, मिर्च नहीं खाता था, अब उसने मिर्च खानी भी शुरू कर दी है। तो पॉलीफेगस मीन्स ये बहुत सारी प्लांट वैरायटीज के ऊपर फीड कर सकता है। एफएओ कहता है कि अगर एक कोई स्वाम है वन किलोमीटर स्क्वायर का, तो वो अपनी उसकी जो खाने की कैपेसिटी है वो इतनी है कि वो एक दिन में थर्टी फाइव थाउजेंड ह्यूमन के बराबर का खाना खा सकता है। देन उन इस, अब देखते हैं इनको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। तो इनको कंट्रोल करने के जो ट्रेडिशनल तरीके हैं वो है साउंड। मैंने आपको बताया था इसमें ऑडिटरी ऑर्गन्स होते हैं जिससे ये साउंड अच्छे से प्रोसेस कर लेता है और डरता है साउंड से, तो साउंड प्रोड्यूस कर सकते हैं हम। इंसेक्टिसाइड्स डाल सकते हैं, लेकिन इंसेक्टिसाइड का अपना खुद का नुकसान है हमारी ह्यूमन हेल्थ के ऊपर, और जो उसे स्प्रे कर रहे हैं वो भी इचिंग वगैरह या फिर टॉक्सिक मीन्स उनको फेंट हो जाते हैं, उनको नुकसान होता है। देन स्मोकिंग, स्मोकिंग कई किसान ऐसा भी करते हैं कि धुआँ लगाते हैं क्रॉप्स में, लेकिन ये भी इतना पॉसिबल नहीं है कि इतने बड़े स्वाम को धुएँ से भगाया जा सके। देन बर्ड्स, बर्ड्स भी एक तरीका है, लेकिन बर्ड्स भी एक लिमिट तक इनको कंट्रोल कर सकती है, क्योंकि हम पे इतनी बर्ड्स नहीं होती जो करोड़ों इनको खा जाए। और सबसे इनोवेटिव तरीका जो हमने यहाँ इंक्लूड नहीं करा है वो अभी एक दिन पहले पाकिस्तान की तरफ से आया है, और ये बहुत ही इनोवेटिव और बहुत अच्छा तरीका है, पूरे वर्ल्ड को इसको अपनाना चाहिए। जिस तरह पाकिस्तान को सब लोग ब्लेम कर रहे थे, उसकी जगह पाकिस्तान ने एक अच्छा तरीका दिया है। पाकिस्तान ने क्या किया कि अपने वहाँ उसने ये locust को लोगों से खरीदना शुरू कर दिया बीस रुपए किलो, मीन्स पाकिस्तानी करेंसी के बीस रुपए के हिसाब से वो लोगों से कह रहे हैं कि आप बीस रुपए पर केजी के हिसाब से गवर्नमेंट कह रही है हमें बेच दो, आप आप हमें बेच दो टिड्डी को पकड़ के। और लोग पकड़ कैसे रहे, उन्होंने बड़े बड़े नेट्स लिए हुए और लगे हुए पकड़ने में। तो ये बहुत अच्छा तरीका है, लोगों के हाथ में उन्होंने कंट्रोल दे दिया। अब लोगों को जब पैसे मिलने लगे तो उन्होंने बड़े बड़े नेट्स लिए और इनको पकड़ना शुरू कर दिया और बीस रुपए किलो के हिसाब से गवर्नमेंट को बेचना शुरू कर दिया। अब गवर्नमेंट उसे खरीद क्यों रही है? तो इसके पीछे बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि गवर्नमेंट इससे बना रही है पोल्ट्री फीड। जो हमारे ब्रॉयलर्स और लेयर्स होते हैं, जो पोल्ट्री होती है हमारी, उसको हमें बहुत ज्यादा प्रोटीन देना पड़ता है, क्योंकि ब्रॉयलर्स की लाइफ साइकिल सिर्फ 42 डेज की होती है। आपने सुना होगा ना चिकन में बहुत, बहुत ज्यादा प्रोटीन होता है, चिकन में बहुत ज्यादा प्रोटीन होता है, वो आता कहाँ से वो प्रोटीन? क्योंकि चिकन को बहुत ज्यादा प्रोटीन वाली फीड खिलाई जाती है। तो चिकन फीड के जो मेन कंटेंट होता है वो सोयाबीन और मक्का होता है। तो सोयाबीन की वजह से करीब 40 परसेंट प्रोटीन उनको मिलता है फ़ीड को, क्योंकि सोयाबीन में 40 परसेंट प्रोटीन होता है। तो यहाँ पे क्या है कि locust में 70 परसेंट प्रोटीन होता है। तो ये बहुत एक ज़बरदस्त इनोवेटिव टेक्निक है कि आप locust को पकड़ो, उसको मिल्स में क्रश करो और उसकी फिर फ़ीड बना के बर्ड्स को दे दो। इससे क्या होगा कि आपके locust भी निपट जाएँगे, आपकी बर्ड्स को भी बहुत अच्छा फ़ीड मिल जाएगा। अभी तक पाकिस्तान इंपोर्ट करता था सोयाबीन को अपनी पोल्ट्री को फ़ीड देने के लिए, लेकिन इसके बाद क्या होगा, पाकिस्तान को बहुत फ़ायदा होगा और वो अपनी पोल्ट्री को बिना सोयाबीन को इंपोर्ट करे ऐसे ही फ़ीड कर पाएगा। तो ये इनोवेटिव आइडिया है जो मुझे लगता है कि आने वाले सालों में बाकी दुनिया के देश भी अपनाएँगे। तो locust वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन है, ये 1939 में बनी थी। तो इंडिया में locust वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन है जो 1939 में बनी थी और 1949 में इसे directorate of PPQ and S, directorate of plant protection quarantine and storage के साथ मर्ज कर दिया गया। और ये ये जो PPQ and S है ये मिनिस्ट्री ऑफ़ एग्रीकल्चर के अंडर आती है। तो इसका काम क्या है, जो ये LWO है इसका काम है कि हर साल मॉनिटरिंग करना और उसके लिए इंतज़ाम करना, किसानों को बताना कि tiddi dal इस साल कहाँ तक पहुँच गए हैं, कब तक इंडिया में प्रवेश कर लेंगे और कब तक रहेंगे, और उसके लिए अलर्ट करना किसानों को कि क्या मेजर्स लिए जा सकते हैं इससे बचने के लिए। तो ये जो काम करता है LWO mainly Rajasthan, Gujarat और पंजाब हरियाणा के एरियाज में काम करता है।